Singh is king, Singh is king, Singh is king. Bhangra कर लो यार, क्योंकि शशांक सिंह ने वो काम कर दिया है जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी। To be very honest, match जो था वो निकल गया था आपसे बहुत दूर, चुनौतियां थी बड़ी, वो संकट के बादल भी काले थे, लेकिन आया सूर्य चमका है और चमक दमक से सबको या कहें सामने वाली टीम के मंसूबों को ना धूमिल कर दिया है। वेल यार, शशांक किस खिलाड़ी को चाहता नहीं था पंजाब, पर ultimately all is well, all is well, well done. Shashank अकेले नहीं थे, साथ में उनके आशुतोष भी थे और उनमें कोई दोष ढूंढ के दिखा दे तो मान जाऊं मैं जरा। पंजाबिया ने मैच ये जीत लिया, गुजरात को पहला मैच घर पे हरा दिया, खुद बाहर जाके पहला मैच जीत लिया, तो भाई तालियां बजाओ सारे। अब चार मैचेज, लास्ट चार मुकाबले वो टीमें जीती हैं जो रोड पे रही हैं, यानी कि अबे टीम के जीतने का सफर हो चुका है शुरू। अब आज शाम को मुकाबला किसका है? चेन्नई भी सफर करती हुई पहुंच गई है हैदराबाद के मैदान पे, यानी कि सदर्न डार्बी देखी जाएगी। अब उसमें Travis Head का भी थोड़ा सा बनाएंगे इनसाइड और आपके लूंगा मैं थोड़े से सवाल। सदर्न डार्बी की करने वाले हैं हम बात, क्योंकि हैदराबाद वापस पहुंच गए हैं घर पे, और घर पे जब मैच खेले थे तो क्या ही खेले थे भाई, गजब खेले थे, 277 बनाए थे। लेकिन सामने इस बार होंगे चेन्नई के सुपर किंग्स, जो थोड़े से मतलब जले तो होंगे क्योंकि दिल्ली से हार के आए यहाँ पे। एक ऐसी टीम जो एक ही मैच जीती है वो आपके खिलाफ जीती है, तो Chennai has a lot to prove और इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है अगेंस्ट दिस टीम आउटस्टैंडिंग है बाबा। आप देख रहे हैं Probo प्रेजेंट्स चोपड़ा जी की Cricket Chaupaal in association with My11 Circle. Opinion के बारे में बताऊंगा आपको, कैसे जीतना है वो भी बताऊंगा, सब कुछ बात करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले let's talk about this game. और हैदराबाद सी पावर हाउस टीम है, इसमें डाउट नहीं है, बहुत छक्के लगाते हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। uh, पर जब ये गुजरात गए थे तो फिर they were stopped in their tracks, क्योंकि स्पिन के सामने थोड़ी सी दिक्कत होती है, ये बात सही है। लेकिन चेन्नई तो स्पिन कराता ही नहीं है, you know that right, कि स्पिनर्स का इस्तेमाल ही नहीं करते हैं। पिछले मैच में सिर्फ एक किया था, वो थे Ravindra Jadeja, and I think he also bowled only two overs. और बॉलिंग बॉलिंग स्पिन से करा नहीं रहे हैं, वो सब फास्ट बॉलिंग के साथ चल रहे हैं। और टू बी फेयर हैदराबाद के पास भी अब तो हसरंगा का ऑप्शन तक नहीं है, is been ruled out, तो उनके पास भी कोई ज़्यादा स्पिन के ऑप्शन नहीं है। पिच एकदम रोड जैसी ऐसे ऐसी ऐसी रोड पे मैच कराते हैं जिसमें बहुत छक्के लगते हैं। तो let's start. मेरा मन कर रहा है चेन्नई से शुरू करता हूँ आज। क्यों? क्योंकि चेन्नई है यार, कर लेते हैं, माही की टीम है और माही की टीम में कप्तान के ऊपर मेरा बड़ा फोकस है, क्योंकि इस टीम के सामने ऋतुराज के आंकड़े टॉप क्लास है बॉस, टॉप क्लास है। प्लेयर तो मैचेस भी जीते हैं, रन्स भी बनाए हैं पचास and more, so why not Ruturaj Gaikwad. अभी तक क्या हुआ है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर्स ने तंग किया। इनफैक्ट तीनों पारियों में लेफ्ट आर्म पे आउट हुए ना, स्पेंसर जॉनसन हो गए, उसके बाद खलील अहमद पे भी आउट होते हमने देखा था। Left arm seamers are troubling him, correct. पर यहाँ पे नटराजन की अवेलेबिलिटी का पता नहीं है, मार्को यानसन को मैं खेलते हुए नहीं देख रहा हूँ, और ये जब पिच इतनी सपाट है तो मैं इनसे रन्स की बहुत उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि अच्छी फॉर्म में नजर आए हैं, पर लैक ऑफ रन्स स्पष्ट है कि रन्स नहीं बने हैं, और कप्तान जब तक ना चले सीना तान, व्हाट्स द पॉइंट. और यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार होंगे, साथ में हो सकता है हो सकता है जयदेव उनादकट हो, पर जयदेव उनादकट की लेफ्ट आर्म पेस पे आउट होने के चांसेस कम है, और अगर हुए तो तब तक ये पचास साठ रन बना चुके होंगे। इनफैक्ट मेरी तो फैंटेसी टीम में हो सकता है कप्तानी के विकल्प भी रहेंगे।
दैट्स ऋतुराज गायकवाड़। तो कप्तान के ऊपर फोकस, रन्स बनेंगे, बैटिंग पहले करो या बात करो, यहाँ फर्क नहीं पड़ता है। uh, दूसरा जो मैं खिलाड़ी सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ Matheesha Pathirana. I mean Matheesha Pathirana is absolutely gold dust यार। और इस मैच में ना बाय the way Mustafizur Rahman भी शायद ना हो। क्यों नहीं होंगे? आ, क्योंकि अभी at the time of recording वो आ, बांग्लादेश में अपना यूएस का वीज़ा अप्लाई करने गए हुए हैं, तो हो सकता है मैच से पहले टाइम पे आ जाएं, पर नहीं आएंगे तो आपको महीश तीक्ष्णा खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो मुस्तफिजुर अगर नहीं होते हैं तो फिर वैसे भी पथिराना के ऊपर फोकस ज़्यादा रहता है। इस टूर्नामेंट की तीन बॉलें मुझे ज़्यादा याद है। एक वो मयंक यादव ने जिसका गेंद पे कैमरन ग्रीन को आउट किया, एक मथीश पथिराना ने जैसे वो मिचेल स्टार्क के डंडे पे मारी थी, या फिर आप ट्रिस्टन स्टब्स सेम ओवर, या फिर वो अपनी ईशांत शर्मा की यॉर्कर पर पथिराना। और कैच कौन सा आपको याद आता है? वो जो वार्नर का पकड़ा था पथिराना ने। तो मैं जा रहा हूँ मथीश पथिराना के सामने या मथीश पथिराना की तरफ। और एक बात सच है कि जब आप सामने किसी बैटिंग पावर हाउस के सामने खेलते हैं तो it's the bowling effort that defines the game. एक ऐसा बॉलर होता है जो बहुत अच्छा कर जाता है, और वो वाला बॉलर चेन्नई के लिए मथीश पथिराना हो सकते हैं। Third player I am thinking why not Ravindra Jadeja. अभी तक नहीं अच्छा किया है, बहुत साधारण अभी तक की IPL जारी है इनकी, पर सामने वाली टीम में Travis Head, उनके इंटरेस्टिंगली लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने आंकड़े अच्छे नहीं है, सरप्राइज सरप्राइज। और मार्करम वो भी लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने फंस सकते हैं, हेनरिक क्लासन वो भी फंस सकते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ why not Ravindra Jadeja. हालांकि दो तीन लेफ्ट हैंडर मिलेंगे यहाँ पे, ऊपर Travis Head, बीच में अभिषेक शर्मा, तो लेफ्टीज हैं सामने वाली टीम में, शहबाज को भी भेज देते हैं आजकल ये ऊपर। पर मैं फिर भी जा रहा हूँ जड्डू के साथ कि एक तो फील्डिंग करेंगे, थोड़ी बैटिंग करेंगे, बॉलिंग में सिर्फ एकमात्र स्पिनर के रूप में खेलते हैं unless there is Maheesh Theekshana. तो I am going with sir Ravindra Jadeja का जादू, क्या पता सर चढ़ के बोली जाए। अब मेरे सामने सवाल आ जाता है। अब सवाल यह है कि क्या हैदराबाद चेन्नई को हरा पाएगा? मैं कह रहा हूँ नहीं हरा पाएगा, मैं कह रहा हूँ चेन्नई जीत जाएगा। आ, मतलब दो मैच तो लगातार नहीं हारेंगे ना वो, ऐसा मुझे लग रहा है। दूसरा, और एक्चुअली सिर्फ मुझे जो लगता है मैं आपसे यहाँ शेयर करता हूँ, ओपिनियन देता हूँ Probo पे, और Probo का लिंक यहाँ डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। जब आप डाउनलोड करेंगे तो ऊपर एक बैनर होगा जहाँ पे लिखा होगा Aakash Chopra, तो वहाँ पे आपको ये सारे सवाल भी मिल जाएंगे। So do check that out. क्या पहले तीन ओवर में एक विकेट चटका देगी चेन्नई की टीम? मुझे नहीं चटका पाएंगे, I don't think so. Travis Head, Mayank Agarwal जाएंगे, I mean they they try and go very hard, पर शायद विकेट ना गिरे। दीपक चाहर का भी वो लय उतना अच्छा नजर नहीं आया, मतलब विकेटें चटकाई हैं और पिछले ओवर में तो नहीं, पिछले मैच में तो नहीं चटका पाए थे। So I am going no. और यहाँ पे वैसे जीएसटी का ध्यान रखते हैं Probo वाले, और लाइव मैच में आप अपने हाँ या ना के जवाब देके आप आगे निकल सकते हैं, मतलब जीत सकते हैं, आप खेल सकते हैं, मजा आता है, आप भी खेल कर देख लीजिए। तीसरा सवाल आ गया मेरे सामने, वो है कि क्या चेन्नई पच्चीस या पच्चीस ज्यादा बनाएगा इन द फर्स्ट थ्री ओवर्स? मैं कह रहा हूँ ऋतुराज अच्छा खेल ही रहे हैं, रचिन रविंद्रा एक मैच में आउट हुए हैं जल्दी, वो भी खलील के चक्कर में फंस गए थे, तो मुझे लगता है बना देना चाहिए। तो I am saying yes, बना देंगे। अब जीते हुए पैसों को आप अनलिमिटेड विड्रॉ कर सकते हैं, अपने पसंद और नॉलेज के हिसाब से कैटेगरी चूज कर सकते हैं, और मेरे दिए गए लिंक से और मेरे कोड से अगर आप गए तो फिर आपको अप टू रुपीज़ फाइव हंड्रेड भी मिल जाएंगे। तो फिर इस पूरे इंडियन T20 लीग के सीजन में दिमाग का इस्तेमाल करो, Probo करो, invest wisely, play sensibly, link in description. अब जरा कर लेते हैं हैदराबाद की बात, क्योंकि आ, बहुत छक्के लगाए इन्होंने और घर के बाहर गए, सिर्फ गुजरात में फंसे। वो गुजरात में ना टीमें फंसती हैं वहां जाके, क्योंकि उस प्रकार का Cricket बहुत खेलते हैं और दिन का मैच था। आ, पर यहाँ पे फिर आएंगे, फिर Travis Head की तरफ नजर रखी जाएगी और Travis Head will be my first player to watch out for, क्योंकि I mean he is that kind of a player. जब यहाँ पर पिछली बार खेले थे तो धो दिया था भाई इन्होंने मुंबई को, छक्के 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 मार रहे थे। और Travis Head क्यों रन बनाते हैं, कैसे रन बनाते हैं, कितने अच्छे प्लेयर हैं, कैसे इनको आउट किया जा सकता है, वो सब हमने थोड़ा सा कवर करने का प्रयास किया in The_Insider. Travis Head वैसे तो हमारा तो सरदर्द है यार, पता है ना आपको, मतलब 19 नवंबर, पता नहीं कितने अरसा बीत गया उस बात को, पर वो 19 नवंबर मेरे जहन से जा ही नहीं रही है, आपकी भी नहीं जा रही होगी, क्योंकि चोट ऐसी दी है और जो दिमाग पे चोट लगती है ना, लोग कहते हैं दिल पे लगती है, लेकिन मेरे तो दिमाग पे लगी है, वो Travis Head ने दी है। हेडेक बन गया हमारे लिए। अब इस समय वो हैदराबाद का हिस्सा है। अब अगर Travis Head की हम बात करें, कैसे रन बनाते हैं, मैं तो राइट ही हूँ, लेफ्टी बना देना मेरे को एडिटर साहब की, लेफ्टी अगर मैं बना तो कैसे बनेगा, Travis Head कैसे बन सकता है। मैं Travis Head क्या करते हैं, उनका खेलने का तरीका बड़ा सिंपल सा है, है वैसे बड़ा अनकॉम्प्लिकेटेड सा तरीका कि आप अपनी जगह पे खड़े रहिए, छोटा सा पाँव निकालिए और उसके बाद अपने बाजुओं से आप Cricket खेलते हैं। आप बैटिंग जितनी करते हैं आप सिर्फ बाजुओं से करते हैं, वो दूर की बॉलों को भी ड्राइव मारते हैं, क्योंकि आप हिल नहीं रहे हो तो आपके पास रूम हमेशा उपलब्ध है कि आप कट बड़े अच्छे से आराम से मार सकते हो, आप वहीं से पंच भी लगा देते हो, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से है भाई तो जरा ही शॉर्ट बॉल देखता है तो पुल भी वहीं से घूम के मार देता है, तो वो सारे काम करते हैं। हाई रिस्क Cricket खेलता है Travis Head भाई, बहुत हाई रिस्क Cricket खेलते हैं। तो ऐसे में अब आप इनको रोकेंगे कैसे? अब रोकना पड़ेगा दूसरी टीम्स को, क्योंकि अगर ये रहते हैं 7 से 8 से 10 over, 10 overs means Travis is batting on 55, तो फिर तो वो गेम ही बदल देगा। तो इसलिए उनको आउट करने के लिए मुझे लगता है कि उनको क्रैम कीजिए आप, राउंड द स्टम्प्स थोड़ा जल्दी चले जाइए, क्योंकि जो भी खिलाड़ी जिसका पैर नहीं चलता, जो अपनी जगह पे खड़े खड़े खेलता है, बाजुओं से खेलता है, तो फिर क्या होता है कि बैट पैड में गैप बहुत होता है, और अगर वो एंगल से गेंद अंदर आती है तो इनसाइड एजेस थोड़ा ज़्यादा एक्सपोज होते हैं, बैट पैड का गैप एक्सपोज होता है, तो वो एक काम आप करने के प्रयास कर सकते हैं। दूसरी बात, अब तो दो बाउंसर अलाउड हो गई हैं यार, मारो बाउंसर, भारत ने नहीं मारी थी 19 नवंबर को, चीख चीख के गला मेरा दर्द हो गया था। पर अगर आप Travis Head को देखते हैं, मैदान थोड़ा सा भी बड़ा है और आपके फास्ट बॉलर के पास स्पेस है, तो please bowl bouncers at Travis Head. हो सकता है कि he will take that on, हो नहीं सकता, he will take you on, पर पीछे फील्डर होते हैं ना, तो उतना अच्छा उनका नियंत्रण नहीं है। ये हमने वो डब्ल्यूटीसी के फाइनल में भी देखा था कि एक दिन हमने पिटाई खाई, अगले दिन हमने बाउंसर मारी। तो यहाँ पर तो खैर T20 में तो खत्म हो जाता है, मैच शुरू होते खत्म हो जाता है। तो फिर आप वो जो छोटी सी विंडो है उसमें आइए, राउंड द स्टम्प्स आके अंदर डालिए, थोड़ा स्विंग कराइए और फिर मारिए बाउंसर, जिसके अंदर उनको फंसाने का प्रयास कीजिए, क्योंकि अगर आप मेरी बात नहीं मानते हैं तो फिर देख लीजिए, हो सकता है कि आपके भी सर में उतना ही दर्द हो जाए जितना मतलब 19 नवंबर का दर्द जो अभी तक खत्म नहीं हुआ है उसमें थोड़ा सा एडिशन और हो जाएगा। आ, दूसरा प्लेयर मैं सोच रहा हूं Pat Cummins. And why am I saying Pat Cummins now? क्योंकि पैट कमिंस इस पिच पर मुझे लगता है बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, और क्योंकि एक तो हाइट लंबी है, और उसके बाद वो उंगलियां फेरते हैं, साइड बाउंड्रीज ठीक ठाक साइज की है, बहुत छोटी नहीं है, और यहाँ ना पिच में उस, उस तरीके का उछाल है कि मिड विकेट में छक्के मारने पड़ते हैं आपको इनकी गेंद पे, और इतनी आसानी से लगते नहीं है। तो मुझे लगता है इस मैदान के लिए इनकी गेंदबाजी अच्छे से चलेगी। पिछले मैच में तो अब इन्होंने मुश्किल ओवर्स डालने शुरू भी कर दिए हैं। So I am thinking Pat Cummins, Pat Cummins को विकेट्स मिलनी चाहिए, वरना इनकी बॉलिंग वैसे मुझे थोड़ी कमज़ोर लगती है। I will be very honest. Bhuvneshwar Kumar Chennai के सामने कोई बहुत अच्छा आंकड़े नहीं है इनके। जयदेव उनादकट ठीक ठाक, पता नहीं खेलेंगे नहीं खेलेंगे। T Natarajan we don't know, Umran Malik पता नहीं, Mayank Markande all right, Shahbaz I mean ठीक ठाक सही है बॉलिंग अटैक, कोई बहुत अच्छा बॉलिंग अटैक नहीं है। आ, तो फिर पैट कमिंस के ऊपर फोकस बहुत ज़्यादा रहेगा। बैटिंग के अंदर ऑफकोर्स पावर हाउस है till number five, Heinrich Klaasen, Aiden Markram, Abhishek Sharma, Mayank का मार्क मयंक याद नहीं, मयंक अग्रवाल, कितने मयंक हो गए हैं यार, मार्कंडे भी है, यादव भी है, अग्रवाल भी है। इनकी टीम में दो मयंक हैं, एक मार्कंडे है, दूसरे मयंक अग्रवाल हैं, तो वो और साथ में Travis Head. छः सात पे देखते हैं कि कौन करेगा। शहबाज अहमद पे बात करते हैं आज। शहबाज अहमद के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट मैच हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमारे थर्ड प्लेयर इन फोकस जिस नंबर पे बैटिंग कर रहे हैं उनसे ना अभी भी उम्मीद लगाई जा रही है कि ये आपकी फिनिशिंग का रोल अदा करेंगे अगर हेनरिक क्लासन का बल्ला हर बार नहीं चला तो, and that's a tough one right. पर गुजरात के अगेंस्ट अच्छा खेले थे, इनसे ओवर भी कराए जाएंगे और वो ओवर्स बड़े इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं क्योंकि लेफ्ट हैंडर्स बीच में आने वाले हैं। मुझे लग रहा है ऊपर रचिन आएंगे, बीच में शिवम दुबे आएंगे, तो किस तरीके से लेफ्ट हैंड स्पिनर का इस्तेमाल करेंगे। तो I am going with Shahbaz यार, let's go with the underdogs, देखते हैं कि क्या करते हैं शहबाज अहमद। तो ये मेरे तीन खिलाड़ी हो गए और ट्राई करेगी Hyderabad entertaining brand of cricket खेलने की, और चेन्नई जो है वो विजयी रथ पे वापस चढ़ने का प्रयास करेगी। अब आपको भी कुछ करना है, क्या करना है आप, जो मैं दे रहा हूँ link, actually that is in the pinned comment, My11 Circle, my favourite sports fantasy app, Tata IPL की ये ऑफिशियल स्पॉन्सर्स भी हैं। आपको मैं जो लिंक दे रहा हूँ, ये न्यू यूजर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स, अगर आप अभी जाके रजिस्टर करते हैं, रजिस्टर करने के एक घंटे तक आज के मैच के लिए, चेन्नई हैदराबाद के मैच के लिए, आपके लिए एक मेगा कॉन्टेस्ट जब आप खोलेंगे तो आप एक रुपये में ज्वाइन कर सकते हैं, वन रुपी। पहला इनाम एक करोड़ से शुरू होता है। आई I mean mean, एक करोड़ से शुरू ही हो रहा है तो फिर आ, सोचो कितनी बड़ी बात है। और आ, मेरा कूपन कोड है AAKASH23, उसका इस्तेमाल कीजिए, मिल जाएंगे आपको twenty percent on your first deposit. पंद्रह सौ रुपये का साइन अप बोनस आपको मिलता ही मिलता है। मेरी बात नहीं मान रहे हो तो दादा की मान लो, वो भी यही कह रहे हैं कि माई इलेवन सर्कल अच्छी ऐप है, एकदम ट्रस्टवर्दी ऐप है, इसको डाउनलोड कर लो और एक घंटे में मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो, only in one rupee. The link is in the pinned comments. Once again, always play sensibly and invest wisely. बात तो बड़ी सही कह रहे हैं यार कि गौतम गंभीर का एरा है started once again. I mean अच्छा है यार, कप्तान तो मतलब कोई जो मेंटोर है, कप्तान भी अच्छा था, मेंटोर भी अच्छा है। वैसे आप ही के सवाल देख रहा हूँ मैं, आप कमेंट सेक्शन में डालते रहते हैं, आपकी वाणी है, आपके सवाल हैं तो देख लेता हूँ। पंत की पुअर कैप्टनसी, क्योंकि उन्होंने नहीं लिया वो Review. आई मीन पीछे खड़े थे, वैसे Review ले सकते थे, I mean missed it by a whisker, पर एक बार नहीं दो बार मिस कर जाना। तो मैं तो ये कह रहा हूँ भैया देखिए, गुरु हैं धोनी, उनके शिष्य हैं पंत, तो गुरु धोनी ने जब ली होगी डीआरएस की क्लास तो उस वाली क्लास में एब्सेंट होगा मेरा भाई, अगर गया होता तो ये वाली गलती तो नहीं होती है, तो एलिमेंट्री मिस्टेक हो गई। तो यार you are right. Ashish Nehra के लिए भी कुछ अच्छी अच्छी कहानियाँ लिखी हैं, हालांकि अच्छे हैं, मतलब अगर T20 cricket की कप्तान वो मेंटरिंग और कोचिंग अगर करवानी हो तो these two are really good people. पर मुझे पता नहीं कि ये एक्चुअली फुल टाइम जॉब लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे। वर्ड ऑन आवर एडिटर भाई बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, Akshay Narendra, well done, very good. आपकी एडिटिंग लोगों को अच्छी लगी है तो फिर, और इनसाइडर भी अच्छा लगा है तो thank you so much, fantastic. Gyandeep, right, या सारे सारे सबने अच्छा काम किया, well done, thank you very much. अब जरा बात कर लेते हैं इस मुकाबले की। होगी मुकाबला बड़ा कमाल का था, इसमें कई कई चीज़ें थी, मैं आपको बताता हूँ। एक तो पंजाब एक ऐसी मात्र टीम है जिसने छह बार 200 से ऊपर का टोटल चेज किया। शशांक वही खिलाड़ी है, वही खिलाड़ी है, रिमेंबर वही खिलाड़ी जिसके बारे में बात हो रही थी कि ये वाला तो हमें चाहिए नहीं, अरे नहीं ये तो सेम नाम का आ गया, अरे नहीं ये नहीं था, दूसरा शशांक चाहिए। आ, पर शशांक जो काम करते हैं, आ, फिर वो बाद में हो गई थी भाई, वो सुलह हो गई थी कि नहीं नहीं ये वाले भी हमारे टारगेट में थे और अब हम उनको लेके खुश हैं। उन्होंने कहा it's all cool bro, don't worry, I will be there, I will take it, I will take care of it. और आ, क्या कमाल किया। इनफैक्ट इस मुकाबले में हम बात कर रहे थे कि अगर गुजरात जो है 160 170 वाली गेमें खेलती है, उससे ऊपर अगर जाएगी तो बॉलिंग बड़ी कमाल की है, पर वो everything just fell flat on its face, उस तरीके से मैच घटा है। और फिर वो रघुवंशी हो, मयंक यादव हो, शशांक हो, आशुतोष, आई मीन क्या बात है यार। Uncapped Indians are rising to the top, और ये बहुत खूबसूरत खबर है। और मुझे तो लगता है, एक बार मैं पहले भी कह चुका हूँ, दोबारा कहता हूँ, ये नए भारत का संकेत है। इतना कॉन्फिडेंस, इतना बिलीफ, इतनी ब्रेवरी, इतना बेखौफ अंदाज, ये बताता है कि ये हमारी जनरेशन कहाँ पे खड़ी है। इनफैक्ट आप पोस्ट मैच इंटरव्यू सुन लिया करो। शशांक ने कहा कि जी मैं जब जाता हूँ, मैं मान के चलता हूँ मैं बेस्ट हूँ, मेरे सामने कोई नहीं टिकेगा, मैं मार दूंगा। आज से पंद्रह साल पहले किसी का इंटरव्यू सुन लेना और कोई कह दे ऐसा तो बता देना। आ, सब कहते थे नहीं ठीक है जी, अच्छा हुआ, बहुत बढ़िया, थैंक यू वेरी मच, हमें अच्छा लगा, कल हम और अच्छा करने का प्रयास करेंगे। That was then, this is now. ये वाली जो जनरेशन है ये बिलीव करती है अपने आप में। एक सौ निन्यानवे बनाए थे गुजरात ने और उसको चेज कर डाला, और वो तब चेज कर डाला जब टॉप ऑर्डर ने कुछ किया ही नहीं है। आधे मैच में आप ऑलरेडी गेम से ऑलमोस्ट बाहर हो चुके हैं, पर वहां से मैच को जिताना, I mean that's commendable. But let's start from the start कि नहीं थे डेविड मिलर, उनकी जगह केन विलियमसन आ जाते हैं, बाकी टीम तो वही रहती है। आ, उसमें शुरुआत, I mean the first performer is Shubman Gill. अब शुभमन गिल की भी आप ये बात कर सकते हैं कि यार बीस ओवर बैटिंग किया, देखो आपने सौ नहीं बनाया और आपकी टीम ने जितने भी रन बनाए वो तो कम पड़ गए थे। ये बात हमने आ, उनके मतलब वो अगर युवराज हैं, प्रिंस हैं तो किंग के लिए भी की थी। पर सच ये है कि 48 गेंदें खेले, 89 उन्होंने रन्स बनाए, यानी कि 8 ओवर बैटिंग की उन्होंने, वो 20 ओवर में से 8 ओवर में अगर आप 89 बनाते हैं, दैट्स मतलब 10 रन प्रति ओवर से ज़्यादा ही बनाए आपने, नियरली 11 के इर्द गिर्द आप भागने का, ग्यारह ग्यारह से ऊपर एक्चुअली आपने एट इलेवन पर ओवर आपने बना दिए। शुरुआत करते हैं उस छक्के के साथ, उसके बाद एक और छक्का मारते हैं, फिर टेनिस बॉल वाले शॉट वाले भी छक्का मारते हैं। I mean he batted beautifully. और पता नहीं कहता हूँ मैं बार बार कि ना कुछ लोगों के सीजन्स होते हैं, इस खिलाड़ी का साल आता है और साल भी ना हर साल बेमिसाल आता है। अहमदाबाद की पिच इनको बहुत पसंद है और बहुत अच्छे से इन्होंने धोया, बहुत अच्छे से धोया। पर उसी समय तो फर्स्ट परफॉर्मर वही थे, पर उन्हीं के साथ उसी ब्रेथ में राहुल तेवटिया की बात भी करनी ज़रूरी है, थोड़ी सी साई सुदर्शन की भी। आई मीन साई भी अच्छा खेले, पर राहुल तेवटिया छोटी सी पारी पर कमाल खेलता है यार ये बंदा। और ये भी गेम अवेयरनेस को बताता है कि कहाँ पे फील्डर खड़ा है, क्या प्लान गेंदबाज कर रहा है, मैं कैसे उस पर दबाव डाल सकता हूँ। उसका प्राइम एग्जाम्पल ये राहुल तेवटिया है। Gets the most out of his abilities. आठ दस बॉलें खेलने को नहीं मिलती पर रन बनाता है बहुत सारे। फिर आती है बैटिंग, बैटिंग के अंदर शुरुआत अच्छी नहीं होती, बेयरस्टो तो थोड़ी देर चलो फिर तो चार पांच चौके मार देते हैं, पर शिखर आउट हो जाते हैं, फिर बेयरस्टो आउट हो जाते हैं। आ, उसके बाद तो प्रभ सिमरन थोड़ी देर खेलते हैं अच्छा, वैसे वेल डन प्रभ, तुम तो फिर भी ठीक खेल रहे हो आजकल, आजकल क्या आप पिछले साल भी अच्छा खेल रहे थे, हमारे जो इंडियन बच्चे अच्छा ही खेल रहे हैं। आ, पर फिर सैम आउट हो जाते हैं, सैम सीधा मार जाते हैं गेंदबाज के, वो फील्डर के हाथ में गेंद, जीतेश आउट हो जाते हैं, जीतेश आउट होते हैं, ऐसे दैट्स इट डन, अब कहाँ से जीतेंगे यार। जीतेश ने मारे थे एक दो अच्छे शॉट, पर अब थोड़ी ना जीत पाओगे। नूर ऑलरेडी दो चटका चुके हैं, राशिद का भी ओवर बचा हुआ है, पर वहां शशांक आते हैं, वो कहते हैं शॉशंक रिडेम्पशन। वो एक मूवी भी थी बड़ी अच्छी थी, कभी आपको देखने को मौका मिले तो देखिएगा। पर शशांक छत्तीसगढ़ से वैसे आते हैं, आते वैसे मुंबई के हैं, पुडुचेरी भी गए थे, फिर छत्तीसगढ़ आते हैं। ठीक ठाक Cricket का सैंपल साइज है इनका। एक बार उन्होंने लौकी की पिटाई की थी वानखेड़े में, if I remember करेंगे, ठप ठप उन्होंने एक ही ओवर में कुछ बीस बाईस रन बना दिए थे, ही वॉज वेरी गुड। उसके बाद इनको कोई चाह नहीं रहा था, पंजाब भी नहीं चाह रहा था, कोई और भी नहीं चाह रहा था। वी वर थिंकिंग वाई, नीचे बैटिंग करने वाले बैटर तो बहुत कम है, पर इनके पास वो ताकत है और ताकत दिखाई इन्होंने यार। जिस तरीके से इन्होंने शॉटें लगाई हैं, जिस तरीके से हाथ से गेंद पड़ी है, नूर की गेंद वो गुगली होती है, कूद के सामने छक्का मारते हैं, फिर वो शॉर्ट गेंद को देखते हैं तो back foot deep inside the crease जाके फिर शॉट मारते हैं। आई मीन जो रेंज उन्होंने दिखाई, जो गेम अवेयरनेस उन्होंने दिखाई, it was absolutely outstanding. So my second performer of the day, who should be the first performer of the day, is Shashank Singh. Singh is king Baba, very good. फिर आते हैं हमारे Ashutosh as an impact player, number आठ पे बैटिंग यार, नंबर आठ पे बैटिंग मतलब आप तब भेजते हो नंबर आठ वाले को ना कि मैच तो अब खत्म ही हो गया, अब क्या ही बचा, जा बेटा तू भी कर ले। क्या बैटिंग करते हैं, इनके पास भी वही क्रिकेटिंग स्मार्ट्स नजर आते हैं। पहले वो स्वीप पे इस तरीके से मारते हैं, शॉर्ट बॉल होती है उस तरफ मारते हैं। आई मीन ये अलग तरीके की पीढ़ी है, ये जनरेशन कुछ अलग तरीके की, और उसमें आशुतोष या फिर शशांक सिंह हो, I mean both of them were absolutely stellar. I tell you why कि शशांक बहुत अच्छा खेल रहे थे, लेकिन अगर आशुतोष अच्छा नहीं खेलते ना तो वो शशांक की पारी भी काम नहीं आती। अंत में मुकाबला जीत जाते हैं। दर्शन नालकंडे वो आखिरी ओवर करने आते हैं। It was his first over of the day.
क्या चल रहा है? ये गुजरात की ताकत हुआ करती थी, मोहम्मद शमी को बहुत मिस कर रहे हैं। मिस यू कार्ड भेजने चाहिए उनको, क्योंकि ना अभी तक ये पता नहीं कर पा रहे हैं। पहले मैच में उमेश डालते हैं, फिर ये आ, एक आधे मैच में उमेश वो स्पेंसर जॉनसन से कराते हैं, फिर उसके बाद ये आ, इस बार तो अजमतुल्लाह उमरजाई को भी एंड में करा ली, दर्शन नालकंडे भी करा ली, चार ही मैच हुए हैं। और मोहित शर्मा के साथ वाले जो पार्टनर्स है ना वो रोटेटिंग लग रहा है, ऐसा लग रहा है रिवॉल्विंग डोर है, एक जाता दूसरा आता है, एक जाता दूसरा आता है, ऐसा कर दिया है। तो गुजरात एक सौ निन्यानवे बना के हार जाए तो इसका मतलब है कि समय थोड़ा सा ख़राब चल रहा है, या कहीं ख़राब चलने के चांसेस इस साल हैं, क्योंकि जो आपकी ताकत है वो आपकी कमज़ोरी बन जाए। I mean that does not happen. पर पंजाब ने अच्छा कर दिया, पंजाब ने मैच जीती, और पंजाब की जो मुझे जो बड़ी अच्छी बात लगी वो ये कि इंडियंस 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 अच्छा करें, that is the story. Sikandar Raza भी खेले थे वैसे इस मैच में, क्योंकि लियम लिविंगस्टन उपलब्ध नहीं थे, I should have mention it right at the top. तो उनकी टीम में वो बदलाव था, इस टीम में खैर बता दिया। अब तो आज के लिए मेरे पास इतना ही है। Like share subscribe comment notification घंटी, Probo का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, My11Circle का पिन कमेंट में है, और मेरी एक यूट्यूब का एक और चैनल है। आपने वैसे कल कहा था कि आपको शुभमन गिल का अच्छा लगा, आ, वो जो था इनसाइडर, अब Travis Head का बताना कैसा लगा, और एक कुलदीप की हिस्टोरी है वो भी ज़रा देखिएगा, और उसको इंग्लिश में देखना है तो फिर वो हमारे चैनल पे देखिएगा, यहीं पे चैनल देख लो, चेकआउट कर लो। अभी के आज के लिए इतना ही।